हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Stock Market University में। बात करेंगे इंडसइंड बैंक के बारे में कि आज इसमें क्या हुआ, कल और आने वाले दिनों में ये कौन-कौन से लेवल पे आपको ट्रेड होता हुआ दिख सकता है। अगर आपके पास कोई पोजीशन है तो आप उसको होल्ड करें, सेल करें या फिर नई पोजीशन कब बाय करें, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ option chain analysis and technical chart analysis के माध्यम से इस वीडियो में बात करूंगा। साथ ही में मैंने कल के वीडियो में जो लेवल बताए थे, कौन-कौन से लेवल पे वो खरा उतरा है, कौन-कौन से टारगेट हमारे अच्छे हुए हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, तो हमसे बने रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आज का लेखा जोखा हम देखें तो तकरीबन यहाँ पे डेढ़ ढाई रुपये की टू पॉइंट सिक्स फाइव रुपीज़ की कंप्लीट आपको यहाँ पे डाउन साइड देखने को मिली है। अगर हम इसका हाई देखें तो देखिए पाँच सौ तीस रुपये। कल का वीडियो उठा के देख लीजिए, मैंने यहाँ पे क्लियर कट बोला था कि इसका स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस कल के लिए फिर आने वाले दिनों में पाँच सौ तीस रुपये होगा। और देखिए एग्जैक्ट पाँच सौ तीस पे आके इसने फिर वहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया और डाउन साइड आ गया। अगर इसका लो देखें तो पाँच सौ बारह रुपये। मैंने आपको बोला था कि इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पाँच सौ एंड पाँच सौ दस पे बना हुआ है, इसके नीचे फिसलना थोड़ा इसके लिए मुश्किल है, तो जैसा इस बार भी देखने को आपको मिला। तो दोस्तों ये होता है technical analysis और रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट हम ये चाहते हैं और जानते हैं एनालिसिस करके किसका, ऑप्शन चेन के डेटा का। दोस्तों ऑप्शन चेन का डेटा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है और इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से हमें कोई भी स्टॉक की strong resistance and strong support पता चलती है, जो कि हमें perfect entry and perfect exit दिलाती है। अगर आपने कल का मेरा वीडियो देखा होता पाँच सौ तीस पे कि वो बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो आपने आसानी से पाँच सौ तीस पे या तो आपका जो पोजीशन है वो सेल किया होता या फिर फ्रेश सेलिंग पोजीशन बनाई होती, तो आपको अच्छा सा मुनाफा इसमें मिल जाता। तो दोस्तों अभी अगर हम देखें तो देखिए एक जगह पे भी नहीं, सबकी जगह कॉन्ट्रैक्ट निकल रहे, लेकिन अभी तीन लाख अट्ठासी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे बढ़ते हुए दिख रहे पाँच सौ बीस रुपये पे, जो कि इसके लिए अच्छी बात बिल्कुल नहीं है। आने वाली एक्सपायरी तक यानी कि अभी जो थर्सडे की तरफ ये पाँच सौ बीस के ऊपर नहीं बढ़ेगा, ऐसा है वो ऑप्शन के डेटा दिखा रहा है हमें। अगर नीचे की ओर देखें तो अभी भी इतना बड़ा मोमेंटम वहाँ पे नहीं दिख रहा और कम से कम पाँच सौ दस एंड पाँच सौ रुपये पे वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखा रहा है। लेकिन अगर ऑप्शन चेन का मोमेंटम देखिए तो हमें पता चला कि strong resistance and strong support, लेकिन अभी हम उसका सेंटिमेंट देखें तो थोड़ा नेगेटिव सेंटिमेंट अभी हमको ऑप्शन चेन का डेटा दिखा रहा है कि देखिए यहाँ ऊपर की ओर बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो ऑप्शन सेलर्स है, जो कॉल राइटर है वो बढ़ रहे हैं, जो दिखा रहा है कि ये अभी नीचे की ओर जा सकता है या फिर पाँच सौ बीस पे नहीं ऊपर नहीं जा सकता। ये डेटा हमें यहाँ पे इंटरप्रेट होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि चौदह लाख कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पाँच सौ बीस रुपये पे साइन हुआ है, जो कि कॉल राइटर्स होते हैं जो वो बहुत ही स्ट्रांग होते हैं। अगर आपको ऑप्शन चेन का डेटा कैसे इंटरप्रेट करते हैं वो सब सीखना है, वैसे तो मैं हर वीडियो में सिखाता ही हूँ, लेकिन अगर आपको सेपरेटली सीखना है तो बिल्कुल आप वीडियो को लाइक कीजिए, बिल्कुल कमेंट कीजिए, मैं आपके लिए बिल्कुल थोड़े ही दिनों में ईजीएस्ट आपके लिए वीडियो बनाऊंगा जिससे आप ऑप्शन चेन का डेटा खुद से ही कोई भी स्टॉक का एनालाइज कर सके। साथ में जैसे मैं बोलता हूँ कि आपको होमवर्क भी दूंगा, मैं एज अ टीचर हूँ तो आपको एज अ होमवर्क भी दूंगा और आपको मुझे वो होमवर्क करके ईमेल करना होगा, फिर मैं आपको राइट होमवर्क दिखाऊंगा, राइट उसका आंसर दिखाऊंगा। ये सब तो बात की चीज़ है, जब आप मुझे कमेंट करेंगे और मैं उसका वीडियो बनाऊंगा फिर ये सारी चीज़ें होंगी। अभी बात करते हैं कि कल के वीडियो में मैंने आपको ये चैनल होते हुए दिखाई थी कि अभी एक चैनल की तरफ फॉलो कर रहा है। ये देखिए यहाँ पे इसका क्लोजिंग है, तो ये देखिए सेम आज का दिन देखिए, ये भूल जाइए तो वो है कि ये चैनल फॉलो करके और नीचे आया था, फिर यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ था, फिर वो ऊपर की चैनल फॉलो कर रहा था। ये देखिए यहाँ पे दो कैंडल दिख रही है, ये था कल का क्लोजिंग। और आज देखिए स्टार्ट हुआ कहाँ पे, बिल्कुल उसने यहाँ पे रेड लाइन है जो हमारे चैनल है, बिल्कुल वहाँ पे इसने सपोर्ट लिया और अच्छा सा ये ऊपर गया 530 तक। तो दोस्तों डेटा देखिए आप, जैसा मैंने कल चैनल बनाया था बिल्कुल वहीं पे ही आज इसने एक्यूरेट सपोर्ट लिया और फिर से ऊपर चला गया। जैसा मैंने बोला था कि 530 रुपये पे इसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो फिर वहाँ पे नीचे आ गया था। अगर आपने डेटा मेरा फॉलो किया होता तो आपने बाइंग एंड सेलिंग दोनों तरफ से पैसा भर भर के कमाया होता। अगर आपने कमाया है इस डेटा को फॉलो करके, डेटा पसंद आया तो बिल्कुल वीडियो को लाइक कीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है ऐसे वीडियो बनाने का। और साथ ही में ही अगर आपको किसी और वीडियो के भी एनालिसिस चाहिए डेली बेसिस पे तो मुझे बिल्कुल कमेंट कीजिए, मैं उसका एनालिसिस भी डेली बेसिस पे आपके सामने लाऊंगा। ये मैंने कल का आपको इंट्राडे चार्ट दिखा था कि इस तरह का ये फॉलो कर रहा है। और आज देखिए यहाँ से देखिए गैप अप इसने दिया, गैप डाउन ओपनिंग दिया, फिर ये ग्रीन कैंडल जो ब्रेक डाउन करती है, ब्रेकअप करती है, वो दिखा रहे थे कि ऊपर की ओर जाएगा। फिर यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, जो मैंने इसमें लाइन दिखाई थी, ये देखिए ब्लू लाइन, ये जो अभी दिख रही है वो मैंने कलर चेंज कर दिया ब्लू लाइन पर, वहाँ पे उसने एक्यूरेट सपोर्ट लिया, फिर से ऊपर गया। यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस फेस किया, जो मैंने कल के लिए ही लेवल दिखाया था, ये थोड़ा जूम करके दिखाया इसलिए आपको शायद लेवल चेंज होते हुए दिख सकते हैं, लेकिन एक्चुअली में नहीं हुए, लाइन वही है, एक दो मैंने नई ड्रॉ की है, क्योंकि कल का आपको मुझे डेटा देना है कि कल क्या हो सकता है, इसलिए। तो फिर यहाँ पे 530 में से रेजिस्टेंस फेस किया, फिर से वो नीचे फिसला और यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, फिर से इसने ब्रेक डाउन दिया, फिर से इसने यहाँ पे ब्रेक डाउन दिया, ऊपर गया, लेकिन वहाँ पे भी सस्टेन नहीं कर पाया और फिर ये नीचे स्ट्रांगली आता ही रहा। तो अभी आपके लिए लेवल क्या हो सकता है, पहली चीज़ strong resistance and strong support कल के लिए या फिर आने वाले दिनों के लिए 520 तो है ही, लेकिन इसके ऊपर गया तो 530 रुपये, जैसे मैंने बोला कि स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, वो क्रॉस करके आपको दो ग्रीन कैंडल उसके ऊपर दिखेगी, तभी ये पॉजिटिव ब्रेकडाउन होता हुआ आपको दिख सकता है, ब्रेकअप। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखें तो 510 एंड 500 रुपये पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग ये सपोर्ट लेता हुआ आपको दिख रहा है, जो पिछले हिस्टोरिकल डेटा में भी हमें दिखा था। ये मैंने आपको कल लेवल दिए थे कि अगर ये 518 के ऊपर रहा तो आपको ऊपर के लेवल दिखेंगे। बिल्कुल यहाँ पे टारगेट वन हमारा अच्छी हो गया है पाँच सौ छब्बीस रुपये, आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि 530 का तो इसने हाई बनाया था, तो हमारा पहला टारगेट यहाँ पे अचीव हो गया। मैंने दिया था डाउन साइड के 518 के जैसे ही नीचे रहेगा तो आपको नीचे के लेवल दिखाएगा। ये देखिए यहाँ पे भी हमारा टारगेट वन जो 517 का था और 507 तक भी ये गया था, 512 तक गया था, तो ये टारगेट छू तो नहीं पाया, लेकिन उसके नियर इसने जो है वो जाने की कोशिश की थी। अभी कल के लिए इसके टारगेट क्या होंगे या फिर इसके लेवल क्या होंगे, ये लेवल सिर्फ इंट्राडे के लिए, कल के लिए ये याद रखना, पोजिशनल के लिए ये लेवल बिल्कुल नहीं है। पोजिशनल वालों को मैं लेवल नहीं देता, लेकिन उनको मैं strong resistance and strong support कहता हूँ, जिसकी वजह से वो एक्यूरेट एंट्री एंड एग्जिट ले पाए। कल अगर ये पाँच सौ बीस रुपये के ऊपर खुलता है या फिर ऊपर सस्टेन करता है तो आपको ये तीन लेवल पे ये ट्रेड आता होता हुआ दिख सकता है। अगर पाँच सौ तीस को ब्रेक करेगा तो इसका नेक्स्ट लेवल होगा पाँच सौ पैंतीस और पाँच सौ अड़तीस। अगर ये पाँच सौ बीस के नीचे रहता है, जैसा अभी हमें चैनल में दिख रहा है कि ये शायद नीचे चैनल में ब्रेक करेगा, तो फिर नीचे आ सकता है। जैसे यहाँ पे देखिए, ये चैनल देखिए, बिल्कुल यहाँ पे ये रिले कर रहा है, ये देखिए आधी कैंडल दिख रही है हमें जो क्रॉस होती हुई नीचे ब्रेकडाउन देती हुई दिख सकती है। अगर ये नीचे गैप अप होता है तो बिल्कुल यहाँ पे चैनल का ब्रेकडाउन होगा या नीचे की ओर बिल्कुल फिसलेगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान रख के ट्रेड करना है, इस चैनल को फॉलो करते हैं और इस लेवल को। अगर ये पाँच सौ अठारह के नीचे रहेगा तो ये तीन लेवल पे ये ट्रेड होता हुआ आपको बिल्कुल दिख सकता है। अगर डेटा आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और हमें सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली में जुड़ जाइए। Thank you.